सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और ओप्पो की तरफ से। ओप्पो का A15 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ गया है, ये आपको मिलता है ग्यारह हज़ार में। दूसरी तरफ है रेडमी का 9 Prime जो आपको मिलता है दस हज़ार का। तो दोनों में एक हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप खर्च करते हैं दस हज़ार तो रेडमी के साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है नॉर्मल क्वालिटी के अंदर सिंपल ट्रांसपेरेंट बैक कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये व्हाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है। तो डेटा केबल आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है अच्छी क्वालिटी के साथ। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर आपको इस मोबाइल के साथ नहीं दिया गया दोस्तों। बाकी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से खरीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 Prime के साथ दस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, टाइप सी केबल भी है और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप एक हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं ओप्पो के A15 पे तो ग्यारह हज़ार में उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं ओप्पो के A15 के बॉक्स को, इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स ही, जिसमें अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। कार्ड में लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, एक मिल जाता है ट्रांसपेरेंट बैक कवर वैसी ही क्वालिटी के अंदर। इसके बाद दिया गया है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये व्हाइट कलर में डेटा केबल। दोस्तों लेंथ और क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन कमी यह है ग्यारह हज़ार में इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई। टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको नहीं मिलता, हालांकि इसकी कीमत भी एक हज़ार ज़्यादा है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल है और इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये भी सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, जैसा आपको रेडमी के 9 Prime के साथ दिया गया है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है ओप्पो के साथ। दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं 9 Prime के साथ ही, क्योंकि उसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, इसी के साथ उसकी कीमत भी एक हज़ार कम है। तो इस चीज़ में देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का 9 Prime ही। बॉक्स के कंटेंट्स आपको उसके साथ ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इनके अंदर आपको दोनों में प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन रेडमी के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस इसके बैक पैनल पर बहुत कम आते हैं। डिज़ाइन की क्वालिटी 9 Prime में ज़्यादा अच्छी है, लेकिन लुक वाइज अगर आप देखेंगे डिज़ाइन तो ओप्पो का डिज़ाइन आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसमें आपको मैट फिनिश में डिज़ाइन मिल जाता है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पर बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है रेडमी से। लुक वाइज डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है ओप्पो का ही।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो 9 प्राइम के अंदर आपको पीछे चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको बैक पैनल पे दिया गया है। ओप्पो के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको ओप्पो के अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है और रेडमी के 9 प्राइम के अंदर भी कैमरा काफ़ी अच्छा दिया गया है। और दोस्तों इसके अंदर भी आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही मिल जाता है Redmi 9 Prime की तरह। फिर भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा मिलता है रेडमी के 9 प्राइम के अंदर ही। कैमरे को लेकर 9 प्राइम ज़्यादा अच्छा है ओप्पो के A15 से। इसी के साथ इसकी कीमत भी एक हज़ार कम है। दोनों का डिज़ाइन मैं आपको कंप्लीटली दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हालांकि क्वालिटी आपको नॉर्मल ही मिलती है ओप्पो के अंदर डिज़ाइन की, लेकिन मुझे ओप्पो ही बहुत ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन को लेकर, क्योंकि ये मोबाइल आपको काफ़ी स्लिम भी मिल जाता है, लाइट वेट भी ज़्यादा है, इसी के साथ लुक वाइज डिज़ाइन इसका बहुत अच्छा है और मैं आपको अच्छे डिज़ाइन के लिए ओप्पो ही सजेस्ट करूँगा। हालांकि क्वालिटी हल्की है, बस आप इसको कवर के बिना यूज़ मत करिएगा। डिस्प्ले आपको दी गई है दोनों में साढ़े छः इंच की, लेकिन ओप्पो में ये कमी है इसके अंदर आपको एच डी प्लस ही डिस्प्ले मिलती है। 9 प्राइम के अंदर आपको full H D plus display मिल जाती है। तो डिस्प्ले क्वालिटी के अंदर आपको 9 प्राइम ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, लेकिन कलर्स के अंदर ब्राइटनेस में कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो 9 प्राइम में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी ऐप्स दी गई हैं। आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। ओप्पो के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस मुझे दोनों ही मोबाइल्स का नॉर्मल ही लगा। ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिस्प्ले के डिज़ाइन में दोनों एक जैसे हैं, एजिस बेजल्स आपको दोनों में लगभग बराबर दिए गए हैं, नॉच वाली डिस्प्ले मिल जाती है। लेकिन दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो आपको थोड़े से ज़्यादा बेटर दिए गए हैं 9 प्राइम के डिस्प्ले में, और ब्राइटनेस आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है ओप्पो में। तो ओप्पो में ये खूबी है इसके अंदर आपको ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छी दी गई है, लेकिन कमी ये है एच डी प्लस डिस्प्ले है। 9 प्राइम के अंदर आपको दो खूबियाँ ज़्यादा मिल जाती हैं, एक तो full H D plus display है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले के कलर ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं, लेकिन ब्राइटनेस थोड़ी सी कम है ओप्पो के कंपेरिजन में। तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं डिस्प्ले में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे मिल जाती है। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा स्लिम आपको मिल जाता है ओप्पो ही। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टाइप सी पोर्ट आपको मिल जाता है 9 प्राइम के अंदर, जो ज़्यादा अच्छी खूबी है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो ओप्पो के 15 में प्लेन डिज़ाइन है, कुछ नहीं दिया गया। 9 प्राइम के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का 10 वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो ओप्पो के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार दो सौ तीस एम एच की, नाइन प्राइम के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन बैटरी में और भी ज़्यादा अच्छा है नाइन प्राइम। बैटरी भी और ज़्यादा अच्छी ही दी गई है ओप्पो से, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट भी मिल जाता है। इसी के साथ इसकी कीमत भी एक हज़ार कम है, तो बैटरी को लेकर नाइन प्राइम ज़्यादा बढ़िया है। ओप्पो के फिफ्टीन के अंदर आपको दिया गया है प्रोसेसर मीडियाटेक का P thirty five, nine prime के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र है, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है नाइन प्राइम के अंदर ही, क्योंकि इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको ओप्पो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो डिस्प्ले के अंदर दोनों में अपनी अपनी खूबियाँ हैं, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। अगर आपको ब्राइटनेस अच्छी चाहिए तो आप ओप्पो ले लीजिएगा, लेकिन दोस्तों अगर आपको कलर्स इसी के साथ full H D plus display चाहिए तो आप नाइन प्राइम ले सकते हैं। तो डिस्प्ले में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको अच्छा चाहिए डिज़ाइन तो, तो आप ओप्पो का A15 ही लीजिएगा। डिज़ाइन इसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरा आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है नाइन प्राइम के अंदर। आप नाइन प्राइम खरीदिएगा अच्छे कैमरे के लिए। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो वो भी आपको नाइन प्राइम के अंदर ज़्यादा अच्छा दिया गया है। आप नाइन प्राइम ही खरीदिएगा अच्छे प्रोसेसर के लिए। परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों बैटरी भी आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है नाइन प्राइम के अंदर। अच्छी बैटरी के लिए आप यही मोबाइल लीजिएगा। आखिर में अगर आपके लिए रैम और स्टोरेज मैटर करती है तो ओप्पो में तो आपको ग्यारह हज़ार में दी गई है तीन जी बी की रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। लेकिन नाइन प्राइम में आपको एक हज़ार कम में दी गई है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज भी आपको ज़्यादा मिल जाती है नाइन प्राइम के अंदर, इसकी कीमत भी कम है। अच्छी रैम और स्टोरेज के लिए भी आप नाइन प्राइम खरीदिएगा। तो डिस्प्ले में तो दोनों नॉर्मल हैं, लेकिन डिस्प्ले के अलावा ओप्पो में एक बहुत बड़ी खूबी मिल जाती है जो कि है इसका डिज़ाइन। ज़्यादा स्लिम, ज़्यादा पतला भी है ये, ज़्यादा लाइट वेट है। तो दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप ओप्पो ले सकते हैं, लेकिन रेडमी के नाइन प्राइम में आपको चार खूबियाँ ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर, ज़्यादा बढ़िया कैमरा, इसी के साथ ज़्यादा अच्छी बैटरी और चौथा रैम और स्टोरेज ज़्यादा है। तो चार खूबियाँ हैं नाइन प्राइम में, एक खूबी है ओप्पो के अंदर। इन दोनों मोबाइल्स में क्लियरली ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का नाइन प्राइम ही। मैं आपको यही कहूँगा इन दोनों मोबाइल्स में आप नाइन प्राइम ही खरीदिएगा अगर आपके लिए Features मैटर करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको सिर्फ डिज़ाइन ही बहुत अच्छा चाहिए, आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो आप ओप्पो भी ले सकते हैं। इसका डिज़ाइन आपको बहुत बढ़िया मिल जाता है। तो आपके लिए बाकी चीज़ें इतनी मैटर नहीं करती, आपको सिर्फ डिज़ाइन बहुत अच्छा चाहिए। इसी के साथ आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो आपको ओप्पो में दिक्कत नहीं होगी, ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आपके लिए बाकी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, प्रोसेसर, बैटरी, इसी के साथ कैमरा, तो आप नाइन प्राइम ही खरीदिएगा। मुझे दोस्तों वैसे ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगे, फीचर ज़्यादा पसंद आए नाइन प्राइम के, लेकिन डिज़ाइन बहुत अच्छा होने की वजह से ओप्पो का A15 भी बहुत अच्छा लगा। आप ज़रूर बताइएगा फिर भी आप इन दोनों में से कौन सा खरीदना पसंद करेंगे, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।